नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा 12 अर्थशास्त्र। दोस्तों अर्थशास्त्र का मैं लेकर आया हूँ मॉडल पेपर। मॉडल पेपर जो अभी अर्धवार्षिक की परीक्षा होनी है उसके लिए मैंने मॉडल पेपर बनाया है 2023-24 एग्जाम के लिए। और इसमें से मैं इतनी गारंटी ले रहा हूँ कि इसमें से आपका कम से कम 80 प्लस परसेंट आपका पेपर आएगा, इसमें से आपका पेपर बाहर नहीं जाएगा। तो आप इसको लास्ट तक देखना है और पूरे क्वेश्चन मैं करवाऊँगा आपको और आप बहुत अच्छे से इसको याद करते जाएंगे। चलिए इसको शुरुआत करते हैं। और पूरा मैंने कोई फॉर्म लिया है जिस तरीके से जितने नंबर के बहु विकल्प आने हैं, जितने नंबर के खाली स्थान आने हैं, दो दो नंबर के क्वेश्चन, तीन तीन नंबर के क्वेश्चन और चार चार नंबर के क्वेश्चन भी हैं। तो आप कहीं नहीं जाना है आपको, आपको इस वीडियो में सब कुछ मिलेगा। ओके, इसमें से आपका बाहर नहीं जाएगा। और मैं इतनी भी गारंटी लेता हूँ कि वार्षिक पेपर में भी इसमें से बहुत कुछ आएगा। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं शुरू से। सबसे पहला है सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें से ठीक है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला क्या है आपका, एक फर्म एक उद्योग। ठीक है, एक फर्म एक उद्योग, एक वस्तु के मूल्य का अध्ययन क्षेत्र है। तो क्या है, समष्टि अर्थशास्त्र, व्यष्टि अर्थशास्त्र, राष्ट्रीय अर्थशास्त्र और राष्ट्रीय उत्पाद। तो इसका आंसर होगा आपका समष्टि अर्थशास्त्र। दूसरा है निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु पूरक है, चाय तथा कॉफी, कोक तथा पेप्सी, चावल तथा गेहूं, इनमें से कोई नहीं। तो पूरक कौन है इनमें से? इनमें से कोई नहीं। कौन है? इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। तीसरा है पैमाने का विचार है। क्या है? पैमाने का विचार है। ऑप्शन है अति अल्पकालीन, अल्पकालीन, दीर्घकालीन, ये सभी। तो देख लीजिए इसका आंसर क्या है आपका, आंसर है इसका आपका सब। ठीक है, दीर्घकालीन। ओके, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मूल्य निर्धारण का सूत्र नहीं है। क्रेता बराबर विक्रेता, मांग बराबर पूर्ति, क्रेता बराबर पूर्ति या अधिक सीमा बराबर न्यूनतम सीमा। इसका आंसर होगा आपका जे। ठीक है, चलिए अगला है कल्याणकारी अर्थशास्त्र के जनक हैं एडम स्मिथ, रॉबिन्स, पिंगू या कीन्स। तो आंसर क्या होगा, पिंगू। अगला क्वेश्चन है आय तथा रोजगार का सिद्धांत किस अर्थशास्त्री ने दिया? तो आंसर आ जाएगा आपका प्रो कीन्स ने। किसने? प्रो कीन्स ने। ओके, चलिए अब अपने आते हैं खालिस्तान। तो खालिस्तान है सूक्ष्म एवं व्यापक अर्थशास्त्र एक दूसरे के क्या से होते हैं, पूरक होते हैं। कैसे होते हैं? पूरक होते हैं। दूसरा है मांग की लोच। मांग की लोच खालिस्तान, मांग की लोच खालिस्तान गुणात्मक कथन है। कैसा है? गुणात्मक। क्या है? गुणात्मक कथन। ठीक है, और तीसरा है आपका औसत आगम को ही वस्तु की औसत आगम को ही वस्तु की कीमत कहते हैं। क्या कहते हैं? कीमत कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य खालिस्तान केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ करता है। कौन करता है? सी एस ओ, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, इसी को कहेंगे सेंट्रल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है भारत का केंद्रीय बैंक क्या है? RBI, reserve bank of India, RBI. और नेक्स्ट है आपका संतुलित बजट में आय व्यय की राशि कैसी होती है? बराबर होती है। कैसी होती है? बराबर होती है। चलिए तो ये हमारे आंसर हो गए। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे सत्तासत। तो सत्तासत हमारे कितने हैं देख लीजिए ध्यान से। सत्तासत दो अधि अनादिमान वक्र एक दूसरे को काटते हैं, काटते हैं तो कैसा हो जाएगा जी? असत हो जाएगा। स्थिर लागत को पूरक लागत भी कहते हैं, तो ये आपका आंसर हो जाएगा सत्य। तीसरा है कीमत निर्धारण का उद्देश्य लाभ अर्जित करना है, तो ये आंसर हो जाएगा आपका असत। प्रोकीन्स को आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है, तो इसका आंसर भी गलत है। ओके, और स्टॉक परिवर्तन एक प्रवाह है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्य। और लास्ट वाला व्यापार संतुलन भुगतान संतुलन का अंग है, सत्य है। ओके, चलिए अब अपन मिलाते हैं जोड़ी। तो देख लीजिए जोड़ी टोटल कितनी है? वस्तु की मांग, अच्छा देख लीजिए वस्तु की मांग का संबंध है, वस्तु की मांग का संबंध आपका इधर देख लीजिए इस साइड है, इससे है मांग के नियम से। ओके, और नेक्स्ट है आपका दूसरा है आपका फर्म का साम, तो इसका भी जोड़ी आपका इधर है, मैं दिखा, इसका आंसर होगा आपका एम आर बराबर एम सी। और नेक्स्ट तीसरा देखते हैं, तीसरा आंसर है कीमत सीमा, और कीमत सीमा का आंसर है आपका सार्वजनिक वितरण प्रणाली, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। और चौथा है जनसंख्या में वृद्धि होने से क्या होता है? प्रति व्यक्ति आय में कमी होती है। और नेक्स्ट है M P C, M P C, M P C बराबर आपका आंसर हो जाएगा ए सी बटे डेल्टा वाई या डेल्टा सी बटे डेल्टा वाई, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका, अब देख लीजिए इधर एक आंसर जे बचा, एक आंसर जे बचा, क्योंकि मुझे पेज पलटना पड़ रहा है बार बार। आपका छठवा है उपभोग फलन, उपभोग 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 फलन, उपभोग फलन का है आपका ये सी बराबर, देख लीजिए ध्यान से, सी बराबर एफ कोष्टक में वाई। और नेक्स्ट आपका है सातवां आपका है एपीसी, एपीसी का आंसर है आपका देख लीजिए जे है सी बटे वाई, कौन सा है? सी बटे वाई। चलिए अब आगे अपन देखते हैं एक वाक्य एक शब्द में उत्तर। तो सबसे पहले व्यक्तिगत मांग, व्यक्तिगत मांग अनुसूची से क्या ज्ञात किया जा सकता है? तो आंसर होगा वस्तु की विभिन्न, इसका आंसर मैं बता देता हूँ आपको। चलिए पहले का आंसर है आपका वस्तु की विभिन्न मात्राओं का। ओके, दूसरा है पैमाने के बढ़ते हुए प्रतिफल का एक कारण, एक कारण बताइए। तो आंसर हो जाएगा विशिष्टीकरण। क्या होगा? दूसरे का आंसर है विशिष्टीकरण। तीसरा है, तीसरा है समष्टि अर्थशास्त्र के कितने प्रमुख क्षेत्र हैं? तो देख लीजिए आंसर है चार हैं, पारिवारिक क्षेत्र, फर्म, सरकारी क्षेत्र एवं बाहरी क्षेत्र या विदेशी क्षेत्र। चौथा आंसर है आपका, देख लीजिए <clears throat> चौथा क्वेश्चन है कीन्स के आय व रोजगार सिद्धांत की अवधारणा क्या है? तो आंसर है आपका प्रभावी मांग। ठीक है, पांचवा है कीन्स के गुणक का सूत्र बताइए। तो कीन्स के गुणक का सूत्र है के बराबर one upon one minus M P C, जहां सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एम पी सी के बराबर गुणक। ओके, चलिए क्वेश्चन छठवां है सरकार द्वारा जुलाई 2017 से कौन सा कर लगाया गया है? तो आंसर है जीएसटी। कौन सा है? जीएसटी। अगला क्वेश्चन है व्यापार संतुलन किसका अंग माना जाता है? तो व्यापार संतुलन भुगतान संतुलन का अंग माना जाता है। जी आपके क्वेश्चन हो गए, ओके कंप्लीट। चलिए अब अपन दो दो नंबर के क्वेश्चन देखते हैं और इनका आंसर आपको थोड़ा सा स्वयं ढूंढना पड़ेगा। मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते जा रहा हूँ, आप इनको बढ़िया से करते जाना, इनसे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे, इतनी गारंटी मैं लेता हूँ। चलिए पहला क्वेश्चन है, छठवां क्वेश्चन है जो दो दो, दो नंबर का आएगा। व्यष्टि अर्थशास्त्र का मुख्य यंत्र कीमत यंत्र है, स्पष्ट कीजिए। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है सैमुअल ने अर्थव्यवस्था की कौन सी समस्याओं का उल्लेख किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर सात है उत्पत्ति ह्रास नियम का क्षेत्र स्पष्ट कीजिए। ओके, ये भी आपका क्या है, दो नंबर का है और इसका अथवा है औसत उत्पाद किसे कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। क्वेश्चन नंबर आठ है एक बार में फर्मों की संतुलन संख्या किस प्रकार निर्धारित होती है जब उन्हें निर्वेद निर्बोध तथा परिवहन की अनुमति मिलती है। दो नंबर का है, इसका अथवा हो जाएगा कीमत तल अथवा निम्नतर निर्धारित कीमत किसे कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नौवां क्वेश्चन है यदि वस्तु एक्स की स्थापन वस्तु वाई की कीमत में वृद्धि होती है तो वस्तु एक्स की कीमत तथा मात्रा पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। दो नंबर का इसका अथवा है सममूल्य क्या है। खुली अर्थव्यवस्था से क्या आशय है, दो नंबर का है, दसवां क्वेश्चन है और इसका अथवा है मिश्र आय से क्या आशय है। नंबर क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्टॉक में परिवर्तन से क्या आशय है, दो नंबर का है, इसका अथवा है राष्ट्रीय पूंजी से क्या आशय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुद्रा के चार आर्थिक दोषों के केवल नाम लिखिए और इसका अथवा है वाणिज्यिक बैंक का अर्थ एवं परिभाषा लिखिए। क्वेश्चन नंबर तेरह है प्रोकीन्स प्रो कीन्स द्वारा प्रस्तुत विश्लेषण किस प्रकार का विश्लेषण है? तो इसका अथवा आ जाएगा कुल मांग के घटकों के नाम लिखिए। दो अच्छा छः छः से आपका सत पंद्रह नंबर तक दो दो नंबर के हैं, ठीक है सभी। अच्छा क्वेश्चन ओके, अब क्वेश्चन नंबर चौदह है अतिरिक्त मांग की स्थिति में किस प्रकार का बजट बनाना चाहिए? इसका अथवा आय व रोजगार के परंपरावादी सिद्धांत की मान्यताएं लिखिए। अगला क्वेश्चन पंद्रहवा है, देख लीजिए प्रभावपूर्ण मांग क्या है?
ठीक है, और अब ये अब आपके प्रभावपूर्ण मांग क्या है, उपभोग फलन किसे कहते हैं। अब आपके आते हैं तीन तीन नंबर के, सोलह नंबर से उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता में तीन संबंध लिखिए, इसका अथवा हो जाएगा उपयोगिता या तुष्टि गुण की परिभाषा दीजिए। सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम लागू होने के कारण लिखिए, तीन नंबर का है। बजट लाइन का अर्थ समझाइए। क्वेश्चन नंबर अठारह है, पूर्ति एवं स्टॉक में अंतर लिखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे ध्यान रखना। लाभ अधिकतमीकरण की तीन शर्तें लिखिए, ये 2023 में भी पूछा गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय बैंक को अंतिम ऋणदाता क्यों कहा जाता है? केंद्रीय बैंक को अंतिम ऋणदाता क्यों कहा जाता है? इसका अथवा हो जाएगा धातु मुद्रा व पद मुद्रा में पत्र मुद्रा में अंतर स्पष्ट कीजिए। अगला बीसवा है, उपयोगिता ह्रास नियम के प्रमुख अपवादों की विवेचना कीजिए और इसका अथवा हो जाएगा अनाधिमान बैंकरों वक्रों की प्रमुख चार विशेषताएं लिखिए। उत्पादन फलन की विशेषताएं लिखिए और स्थिर एवं परिवर्तनशील लागत में अंतर बताइए। भारत में बजट प्रक्रिया की मुख्य बातों का वर्णन कीजिए, बजट के प्रकारों का वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन है, व्यापार संतुलन तथा भुगतान संतुलन की सापेक्षिक महत्व बताइए या विदेशी विनिमय दर को लाभान्वित प्रभावित करने वाले चार प्रमुख तत्वों को लिखिए। ये हमारे मॉडल पेपर था, कहाँ था? अच्छा, ध्यान रखना, इस पेपर में से आपका कम से कम अस्सी प्लस परसेंट फंसेगा, तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, देख लीजिए, इससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे, इतनी मैं गारंटी लेता हूँ। तो चलिए, यहाँ तक अगर आपको अच्छा लगा है और मेरी मेहनत अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर दीजिए। ओके, चलिए धन्यवाद और मिलते हैं नेक्स्ट किसी दूसरी वीडियो में।